बाबा का जन्म 30 अक्टूबर 1909 को मुंबई के एक पारफी परिवार में हुआ था भारत में न्यूक्रिय प्रोग्राम की शुरुआत बाबा नहीं की थी इसलिए उन्हें फादर आफ इंडिया न्यूक्रिय प्रोग्राम भी कहा जाता है उनके काइडन्स में ही Tata Institute of Fundamental Research और Atomic Energy Establishment ट्रॉम्बे जिसे की अब बार्क यानि भाबा Atomic Research के नाम से जाना जाता है इन दोनों की अस्थापना हुई थी भारत में यूरेनियम की प्रचुर मातरा ना होने को जैसे भाबा ने दूसरे देशों की विप्रीद भारत में थ्री स्टेज थोरियम बेस्ट नुकलर प्रोग्राम डेवलप किया शुरुआत में भाबा परमानों हत्यारों के सक्त खिलाब थे और वो चाहते थे कि दुनिया शान्ती पुन तरीके से परमानों उड़जा पे दिहान के एंज़ित करे ना की हत्यारों पर आपको जानकर हैरानी होगी कि 1905 में बाबा युनाइड नेशन कंफरेंस ओन पीशफुल यूजेज ऑफ एटोमिक एनरजी के फर्स प्रेसिडेंट चुने गए थे शान्त सभाओ के भाबा दुनिया के जाने माने फिजिसिस्ट जैसे की आइंस्टीन, नील्स वोर्ड, सीवी रवन के साथ काम किये और क्वांटम फिजिस्ट के शुरुआती डेवलप्मेंट में एक इंपॉर्टेंट रोल निभाया मगर 1962 के भारत चिन यूद और 1965 का भारत-पाकिस्तान यूद के बाद भाबा को भारत के लिए परमानू हत्यारों की जिरुष महसूस होई और भारत के तत्कालीन परदान मंतरी लाल बादुर शास्त्री से उन्होंने इस बारे में चर्चा की जो के खुद परमानु हत्यारों के बड़े सपोर्टर रहे थे अपने जीवन के आखरी महीनों में भाबा भारत द्वारा परमानु हत्यारों बनाने के बड़े पक्चकार रहे और उस पे अपने हिसाब से काम भी शुरू कर दिया था मगर एक रहस्माई तरीके से उनकी एरोप्लेन ब्लास्ट में 26 जनवरी 1966 को मौत हो गई उनकी मौत को बहुत लोग लालबादर शास्त्री के मौत से भी जोड़ कर देखते हैं दोनों की रहस्माई तरीकों से मौत हुई है और आपको जानकर ये बहुत ही हरानी होगी कि दोनों के मृत्तियों के बीच मात 13 दिनों का फरक रहा है जियां जहां लालबादर शास्त्री का देख 11 जनवरी 1966 को हुआ था वहीं भावा का देख 24 जनवरी 1966 को हुआ है क्या ये अजीब नहीं लगता कि एक ही देश का प्रधार मंतली और एक ऐसा साइंटिस्ट जो भारत को दश को पहले नुक्लिर पावर बना सकता था दोनों की मिस्टीरियस वेज में देथ हो जाती है मगर सिर्फ इतना ही नहीं ग्रेगोरी डगलस नाम के एक फेमस जर्नलिस्ट ने अपने बुक कनवर्सेशन्स विद क्रो में अमेरिक हुपिया एजेंसी C.I.A. के तब कालीन असिस्टेंट डिरेक्टर रोबर्ट क्रॉली की उन बातों का जिगर किया है जिसमें क्रॉली में एक टेलिफॉनिक इंटर्वियो में स्विकार किया कि भाबा का प्लेन बॉम फटने से क्रैश हुआ ना कि टेकनिकल फेलियर से तो दोस्तों आपको क्या लगता है कि आखिर रियल में क्या हुआ होगा